आप सूरज की आखिरी किरण के साथ आते हैं और पहली किरण के साथ चले जाते हैं। ऐसा मालूम होता है दिन की रोशनी से डरते हैं।
हम डरते जरूर हैं दुलारी, मगर दिन की रोशनी से नहीं, बदनामी से।
ये सब झूठ है। ये तुम्हें अपना बनाना, ये तुम्हारे गले में मंगलसूत्र, तुम्हारे हाथ में ये अंगूठी, सब झूठ है बहन, सब झूठ है। अगर सच है तो सिर्फ इतना कि एक राजा अपनी रातों को रंगीन बनाने के लिए रात को यहां आता है और सुबह अपने महल को वापस चला जाता है।
ये लो अपनी इज्जत की कीमत।
राजा बहादुर, आज आप यहां से अकेले नहीं जाएंगे, मेरी बहन भी आपके साथ जाएगी और आपकी दुल्हन बनकर।
ये क्या हो गया भैया?
ले जाओ इस खूनी कुत्ते को पुलिस के हवाले कर दो।
मैं तो सरकार सिर्फ ये अर्ज करने आया था कि इस दस्तावेज की मियाद खत्म हो चुकी है,
मियाद बढ़ सकती है,
मगर सरकार सूद की तारीख भी तो गुजर चुकी है।
खजांची जी, ये हम क्या सुन रहे हैं? आप धनीराम का सूद वक्त पर अदा नहीं करते?
पूछ लीजिए सरकार।
गलती आप करते हैं, बदनामी हमारी होती है। अभी अदा किया जाए।
बहुत बेहतर होगा। पाए लागू सरकार।
एक बात और याद रखना धनीराम जी, कल छोटे कंवर यहां आ रहे हैं जी, उनके सामने अव्वल तो इस ड्योढ़ी में कदम नहीं रखना, और अगर भूले से आ भी जाओ तो सूद और मूल का किस्सा जबान पर नहीं लाना। हम सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, छोटे भाई की नजरों में गिर नहीं सकते, समझे?
जब तुम हो मेरे हम सफर खूबसूरत, जब तुम हो मेरे हम सफर खूबसूरत, तो है जिंदगी का सफर खूबसूरत। जब तुम हो मेरे हम सफर खूबसूरत, तो है जिंदगी का सफर खूबसूरत।
सूरज, <laughs> सूरज,
पिताजी, आप कैसे हैं पिताजी?
रेखा बेटी <laughs> कैसी हो?
ये सब क्या है पिताजी? ये बैंड, ये बाजा, ये साहब है कौन?
राजा बहादुर हैं, अपने छोटे भाई को लेने आए।
छोटे भाई?
हम्म।
क्या दे रहे मुन्ना पहलवान? क्या दूरबीन दे रहे? अरे
अरे हम सफर खूबसूरत, वो हमारे इतने नजदीक और फिर भी इतने दूर।
दुलारी, तुम यहाँ क्यों आई?
मैं ये कहने आई हूँ कि अब दो ही रास्ते रह गए हैं, या तो एक गोली मेरे सीने के पार उतार दीजिए या मुझे अपने कदमों में पड़ा रहने दीजिए।
तुम्हें मालूम होना चाहिए दुलारी, आजकल हमारे छोटे भाई यहाँ आए हुए हैं, वो हमारे बेटे की तरह है। हम नहीं चाहते कि उनके बराबर।
मेरा भी एक भाई है जो अपनी बहन को सुहाग की चूड़ियां तो ना पहना सका, लेकिन खुद जकड़ा गया जंजीरों और बेड़ियों में।
कुछ और कहना है तुम्हें?
जी हाँ, कहना है। आपने कुछ वादे किए थे मुझसे।
कौन से वादे?
शादी के।
नहीं दुलारी नहीं, हम तुम्हें कैसे समझाएं कि तुम इस घर की शोभा नहीं बन सकती। हम अपनी भूल की कीमत अदा कर सकते हैं, लेकिन जिंदगी का सौदा नहीं कर सकते।
आज आपको एक तकलीफ करनी होगी।
कहिए।
आपको मेरे घर चलना होगा। मैंने अपनी बेटी के लिए जो जेवर तैयार किए हैं एक बार आपको दिखाना चाहता हूं।
बहुत अच्छे हीरा लाल जी, कुछ चीजें तो बिल्कुल नायाब हैं, अच्छे अच्छे राजे महाराजाओं को यहां भी नहीं मिलेंगी।
शुक्रिया।
हमारे साय से भी इतनी नफरत, हमारे अक्स पर भी पत्थर फेंके जा रहे हैं।
जी नहीं, अपने अक्स पर।
वो मेरा खत मिला था आपको?
जी हाँ, ऊपर मेरा नाम लिखा था, नीचे आपका, बीच का कागज खो रहा था।
जी वो दरअसल बात यह है कि दिल की बात कागज पर न ला सका।
कौन सी बात?
इतनी बड़ी बात कि इंसान लाखों किताबें लिख डाले तो भी ना कह सके, और इतनी छोटी बात जिसे एक आंसू, एक सिसकी, एक मुस्कुराहट कह दे। देखा, बात वही है जो इस धरती के पहले मर्द ने इस धरती की पहली औरत से कही थी, मुझे तुमसे प्यार है।
तुम मेरी हो, मेरे सिवा किसी की नहीं खाती हूँ कसम।
खाती हूँ कसम मैं तेरी हूँ, तेरे सिवा किसी की नहीं खाती हूँ कसम।
अब मैं ज्यादा इंतजार नहीं कर सकता सरकार। अगर सौदागर मल आपकी जमीनों की डिग्री ले सकता है तो मेरे लिए भी अदालत और कचहरी बंद नहीं है। मैं भी जाके कानून का दरवाजा खटखटा सकता हूँ।
तुम हमें धमका रहे हो धनीराम?
राम राम कहिए राजा बहादुर, मेरी क्या औकात कि मैं आपको धमका सकूं। मैं तो ये अर्ज कर रहा हूं कि अगर मेरा कर्जा अदा न हुआ तो ये आपका शानदार महल नीलाम हो जाएगा। शहर भर में पोस्टर लगेंगे, अखबारों में इश्तेहार छपेंगे, गली बाजारों में डोंडी पिटेगी। अब आप ही बताइए कि उस वक्त आपके दिल पर क्या गुजरेगी जब कोई पनवाड़ी, कोई पंसारी या कोई आटा दाल बेचने वाला बनिया या कोई नया माझा लगा हुआ ठेकेदार बोली देकर ये आपके बाप दादा की निशानी खरीद लेगा।
चले जाओ, चले जाओ यहां से, वरना नीलामी के पोस्टर लगने से पहले तुम्हारी लाश लटक रही होगी हमारी हवेली के फाटक पर।
निकल जाओ। जाता हूं, जाता हूं राजा बहादुर, अपने दिल का ये गुबार भी निकाल लो, लटकवा दो धनी राम की लाश अपने फाटक पर, लेकिन फिर भी अपना हिसाब बंद नहीं होगा बल्कि शुरू होगा।
कुछ चीजें तो बिल्कुल नायाब हैं, अच्छे अच्छे राजे महाराजाओं के यहां भी नहीं मिलेंगी।
कौन है? भाई साहब, आप?
सूरज, तुम्हें मालूम नहीं आज क्या हुआ और हम क्या से क्या हो गए।
ये सब क्या है?
तुम्हारा भाई आज चोर बन गया है सूरज, और कोई रास्ता नहीं था।
लेकिन क्यों?
धनीराम तुम्हारे सामने धमकी देकर गया और हमने कहा था कि हम अपने बाप दादा की Aan Baan का नीलाम नहीं होने। सूरज, ये क्या कर रहे हो?
आपकी पगड़ी अपने सर बांध रहा हूं भाई साहब, ये चोरी मैंने की है। सूरज, जब तक मैं यहां से चला नहीं जाऊं आप इस कमरे से बाहर नहीं निकलेंगे। सूरज, तुम?
ये कहते हुए कलेजा मुंह को आता है लाला जी कि चोर राजा बहादुर का छोटा भाई सूरज है।
सारा माल उन्हीं से बरामद हुआ है।
तुम्हें इतनी जल्दी क्या पता? वो भी तो चंद दिनों में मैं तुम्हारी होने वाली थी, फिर मेरे साथ मेरे सारी दौलत।
रेखा, मगर मैं इतना इंतजार नहीं कर सकता था, ना तुम्हारा ना तुम्हारी दौलत का।
तो सब नाटक था। वो प्यार, वो वादे, वो मेरे हाथों में हाथ, मेरी आंखों में तरसते हुए आंसू, तुम्हारे खून के उबाल, तुम्हारे दिल की उछाल, सब गलत था, सब झूठ था।
हाँ हाँ रेखा, सब झूठ था, सब झूठ था।
लगता है आप भी राजा बहादुर के कमीनेपन के शिकार हो गए हैं।
खबरदार, भाई साहब की शान के खिलाफ एक लफ्ज भी कहा
तो जुबान काट। माफ करना, मेरी बात से तुम्हें तकलीफ हुई, लेकिन जिस गरीबान पर तुमने हाथ डाला है उसके पीछे एक बहुत बड़ा जख्म है। मगर तुम्हारी बुतपरस्ती देखकर जबान को ताला लग गया है। एक दिन तुम्हारा ये भरम जरूर टूटेगा।
सूरज की नादानी की वजह से राजा बहादुर क्या से क्या हो गए। गिरधारी लाल जी, मेरे दिल की बात दिल में रह गई। सोच रहा हूं अब उनसे रेखा के लिए कैसे बात करूं।
जी, क्या इतने बड़े हादसे के बाद आप ये रिश्ता चाहेंगे?
क्यों नहीं गिरधारी लाल जी, मैं तंग दिल और तंग नजर नहीं हूं। राजा बहादुर राजा बहादुर ही, मुझे उन पे नाज है।
दुलारी, तू यहाँ?
आज Rakhee है ना भैया।
ओह, तभी आज तू बहुत याद आ रही थी।
मुंह तो खोलो।
कुंदन भाई, यही है तुम्हारी बहन?
हाँ, यही है वो बदनसीब।
सुनिए, भाई का प्यार तो मैंने बहुत देखा है, मगर बहन का प्यार नहीं देखा। मेरी कोई बहन नहीं। मुझे भी Rakhee बांध दो बहन।
दुलारी, बांधे Rakhee. कुदरत कैसे कैसे खेल दिखाती है।
हीरा लाल जी, आप बैठे क्यों हैं? आइए आइए, पूरा बोझ हमारे कांधों पर डाल दीजिए।
मैं तो सोचता था राजा बहादुर पूरा बोझ हमेशा के लिए आपके कंधों पे डाल दूं।
हम समझे नहीं।
मैं आपसे दान मांग रहा हूं, अपनी इकलौती बेटी रेखा के लिए सुहाग का दान।
हमें आप सोचने के लिए वक्त दीजिए।
सूरज,
भाई साहब,
मेरे बच्चे, सूरज, सूरज,
हाँ भाई साहब, मैं तो भूल ही गया था घर क्या होता है, घर की खुशबू क्या होती है।
सूरज, हम शादी कर रहे हैं।
सच?
बस सिर्फ तुम्हारा ही इंतजार था। लड़की वाले बेहद जोर दे रहे थे, लेकिन हमने कहा कि हमें सबसे पहले अपने सूरज की मंजूरी चाहिए।
मेरी मंजूरी? भाई साहब आप अच्छी तरह जानते हैं, आपकी हर पसंद मेरी पसंद है। अब जल्दी से बताइए वो खुशनसीब लड़की है कौन?
अगर तुम चाहो तो हम तुम्हें उसकी तस्वीर दिखा सकते हैं।
तो दिखाइए ना, देर किस बात की।
आओ। सूरज, खुश तो हो तुम?
बहुत खुश भाई साहब, इतना खुश कि जैसे दोनों जहान की दौलत मुझे मिल गई हो। भाई साहब, मैं तो खुद सोच रहा हूं कि चंद दिनों के लिए कहीं और चला जाऊं। वैसे ही मैं आपके साथ रहूंगा तो लोग क्या कहेंगे?
लोगों को क्या पता कि तुमने हमारे लिए क्या किया है और हमने तुम्हारे साथ क्या किया है।
भाई साहब,
सूरज, जब हमें उस रात की याद आती है तो रातों की नींद हराम हो जाती है, जीना पाप हो।
भाई साहब, भाई साहब, भगवान के लिए आगे कुछ मत कहिए, कुछ मत कहिए।
क्यों ना कहें, जुर्म हमने किए और नाम तुमने लिखवा लिए।
क्या कहा? तुम सूरज से प्यार करती, उस चोर से जो चोरी के माल के साथ पकड़ा गया? मैं कैसे मान लूं कि देश की सारी पुलिस झूठी है, मुल्क की सारी अदालतें बहरी। दुनिया में एक ही सच्ची चीज है और वो है तुम्हारा अंधा प्यार।
मेरा प्यार अंधा नहीं है डैडी, अंधी आपकी दोस्ती है, और मैं आपकी दोस्ती के खातिर अपना प्यार बलि नहीं चढ़ाऊंगी, नहीं चढ़ाऊंगी, हरगिज नहीं चढ़ाऊंगी।
रेखा, तू मेरी जान लेकर है कि बेटा?
नहीं डैडी, नहीं।
अब आप आराम कीजिए राय साहब,
Thank you doctor.
मैं दवाई भिजवा देता हूँ। रेखा जी, आप जरा मेरे साथ आइए। आप उन्हें खुश रखने की कोशिश कीजिए, बस इससे ज्यादा और मैं कुछ नहीं कहना चाहता। Good luck.
आज दुनिया है हमारी, चलेंगे तन के, किलो हम आए दूल्हा भैया के बाराती बन के, चलो हम आए दूल्हा भैया के बाराती बन के।
अरे देखो छमछम करते कौन आया? भाई दुलारी भाई।
जो तुमने सुना है वो भी सच है सूरज, और जो तुम देख रहे हो वो भी सच है। जिस दुलारी से अनजाने में तुमने Rakhee बंधवाई थी वो किसी शरीफ घर का गहना नहीं है, बल्कि बदनाम बाजार की एक दुकान है जो रात के अंधेरे में खुलती है और सूरज की पहली किरण के साथ बंद हो जाती है।
तुम कहने क्या आए हो यहाँ?
मैं कुछ कहने नहीं आया, मैं मांगने आया हूं वो कर्ज जो Rakhee बंधवाते वक्त तुमने चुकाने का वादा किया था।
क्या चाहिए तुम्हें?
कुछ ज्यादा नहीं चाहिए मेरे भाई,
सिर्फ एक चुटकी सिंदूर अपनी मांग में भरने के लिए, और ये सिंदूर वही दे सकते हैं जो यहाँ दूल्हा बनकर आए हैं, तुम्हारे भाई राजा बहादुर।
सूरज! दुलारी, काश मैंने तुम्हें बहन नहीं कहा। भाई साहब, ये आपने क्या कर दिया भाई साहब?
जिंदगी का पहला और आखिरी नेक काम। जिस काली अंधेरी रात में आपके घर चोरी हुई थी, उस दिन भी सूरज नहीं आया था। हम आए थे, हम आपके राजा बहादुर। हम जाने से पहले अपने सारे कर्ज चुका देना चाहते हैं। तेरा कर्ज, दुलारी का कर्ज। सूरज, हवेली नीलाम कराकर धनीराम की एक एक पाई चुका देना। आज हमने आपका बनाया हुआ जेवर परख लिया अपने सूरज के लिए। सूरज मेरे बच्चे, ये जेवर तेरा था, तेरा है और तेरा ही रहेगा। दुलारी, तुझे मांग में संदूर की लाली भरने का बहुत शौक था। दुलारी को भाभी का रुतबा देना। तेरे बच्चे, इस खानदान की Aan Baan अब तेरे हाथ।